हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं एस मनी, आप सारे स्टूडेंट्स का प्यारा सा फिजिक्स टीचर और Aiming High Hindi YouTube channel पे मोस्ट वेलकम करता हूं। मेरे डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों को पता है कि बिहार बोर्ड 2021 बोर्ड एग्जाम के लिए नया MODEL PAPER जारी कर दिया है। सबसे पहले तो अगर आप MODEL PAPER DOWNLOAD नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, गूगल ड्राइव से जाकर पहले डाउनलोड कर लीजिए। तो हम इस नए MODEL PAPER के फायदे और नुकसान के बारे में आज जानेंगे। पहले यह भी जानेंगे कि जो हम लोग का पिछला साल यानी 2020 में बोर्ड एग्जाम पड़ा था, जिस समय कोरोना का लहर नहीं था, और 2021 में जो एग्जाम पड़ेगा इसके एग्जाम पैटर्न में डिफरेंस क्या है। मतलब पहले कितने एमसीक्यू आते थे, पहले कितना दो मार्क का सब्जेक्टिव Question आता था, पहले कितना फाइव मार्क का Question आता था, कितने को सॉल्व करने होते थे, चाहे ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव या किसी की भी बात करें, ओके। और 2021 में कितना आएगा और कितना सॉल्व करना पड़ेगा। तो पहला तो हमारा मुद्दा ये हुआ। दूसरा कि ये जो नया एग्जाम पढ़ा पढ़ने वाला है, नए तरीके का एग्जाम, नए तरीके के MODEL PAPER से, यानी नए तरीके के Exam Pattern से, Question pattern से, इससे किनको काफी फायदा होगा, किनको काफी फायदा नहीं होगा, और किन-किन बच्चों को नुकसान होगा, और कैसे उस नुकसान को एग्जाम में तीन घंटे में क्या करें ताकि वो नुकसान से बचे, उसके बारे में भी बात करेंगे। ये दूसरी बात हो गई। तीसरी बात कि अगर आप ये सारे के सारे MODEL PAPER का सॉल्यूशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लीजिए, क्योंकि सारे सब्जेक्ट का MODEL PAPER का सॉल्यूशन काफी डिटेल्ड में आएगा। और हाँ, प्ले स्टोर से Aiming High App जो हम लोगों का है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा ऐप का, इंस्टॉल नहीं किया तो इंस्टॉल जरूर कर लीजिएगा। इसलिए मेरे स्टूडेंट्स, क्योंकि उसमें भी डिटेल्ड सॉल्यूशन MODEL PAPER का आएगा, सारा ऑब्जेक्टिव Question जो पढ़ के पिछले साल आपके सीनियर टॉपर भी बने हैं बिहार बोर्ड में, दो रैंक तीन रैंक भी लाए हैं, अच्छे से टॉप टेन में भी आए हैं, तो उन लोगों का भी उसी ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू से पढ़े थे। 2021 के लिए नया एमसीक्यू मैं Aiming High App पे डाल दिया हूं, वहां से जाके आप देख सकते हैं इंस्टॉल करके, जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए हम लोग बात करते हैं कि क्या-क्या चेंजिंग आया। पहले चेंजिंग के बारे में बात करते हैं स्टूडेंट्स। देखिए आपके सामने स्क्रीन पे, स्क्रीन पे पूरा कंप्लीटली दिखाई दे रहा है 2021 बोर्ड एग्जाम के ऑब्जेक्टिव के बारे में और 2020 बोर्ड एग्जाम के ऑब्जेक्टिव के बारे में। मेरे पास 2020, 2019, 2018 सब का MODEL PAPER मेरे पास पहले से पड़ा हुआ है। मैं स्क्रीनशॉट लेकर के आपके सामने अभी लेकर आया हूं। देखिए पहले मैं 2020 की बात करता हूं। 2020 वाले को पढ़ेंगे तो 2020 का जो हम लोग का फिजिक्स, Chemistry या Biology का Question होता है, जो 70 नंबर का पड़ता है, मैथ्स की बात नहीं कर रहा हूं, जो 100 नंबर का पड़ता है, मैथ्स की बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूं। तो मैंने कहा कि जो हम लोग का 70 नंबर का एग्जाम पड़ता है फिजिक्स, Chemistry या फिर बात कर ले हम Biology का, तो मेरे डियर स्टूडेंट्स उसमें अगर देखेंगे तो पहले 42 ऑब्जेक्टिव आता था, 42 ऑब्जेक्टिव, आप देख सकते हैं आप 42 ऑब्जेक्टिव आता था, ओके। इसमें से किसी भी 35 को सॉल्व करना होता था, ओके, किसी भी 35 को, यानी 35 नंबर का Question सॉल्व करना होता था। 35 से अधिक के उत्तर देने पर शुरू का 35 35 Question है उसी का मूल्यांकन होगा। अगर मान लीजिए कोई बच्चा 40 Question का दे दिया तो शुरू का जो 35 आप बनाए हैं उसी का आपका मूल्यांकन होगा। ओके, फिर कह रहा है इसका उत्तर उपलब्ध कराए गए ओएमआर वगैरह वगैरह, ये तो देख लीजिएगा, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन इस साल क्या हुआ देखिए, इस साल 2021 में कि अब पहले जो हम लोग 42 में 35 सॉल्व करना होता था, अब 70 एमसीक्यू आएंगे और 70 में आपको 35 सॉल्व करने होंगे। तो आपके पास ऑप्शंस बहुत बढ़ गया, मतलब आपके पास बहुत ऑप्शंस बढ़ गया। आप आसानी से, आप अगर कोई Question नहीं आता है तो दूसरे Question को भी आप सॉल्व कर सकते हैं, ये आपका फायदा हो गया। ओके, अगर मैं आगे चलूं तो इसमें और भी लिखा हुआ है वही सेम चीज कि 35 का ही मूल्यांकन होगा, अगर उससे ज्यादा देंगे तो 35 का ही मूल्यांकन होगा, वगैरह वगैरह जो बातें हैं। तो ये तो हो गया ऑब्जेक्टिव में कि पिछले साल ऑब्जेक्टिव में जो 42 में फिजिक्स की बात कर रहा हूं या Chemistry की या Biology की, ओके, तो इसमें जो हम लोग का मेरे बच्चे 42 ऑब्जेक्टिव आता था उसमें 35 सॉल्व करने होते थे, 70 ऑब्जेक्टिव आएगा उसमें 35 बनाना होगा। तो ये तो ऑब्जेक्टिव में क्या चेंजिंग आया इसके बारे में बात कर लिए। चलिए सब्जेक्टिव में क्या चेंजिंग आया उसके बारे में बात करते हैं। देखिए आपके सामने स्क्रीन पर साफ दिख रहा है, देखिए पहले 2020 का सब्जेक्टिव देखिए, पता होगा कि आपको सब्जेक्टिव 2 मार्क का Question पूछता है और 5 नंबर का, दो तरीके का Question पूछता है। तो सब्जेक्टिव जो पहले आता था मेरे बच्चे वो 18 शॉर्ट Question आता था, 2 नंबर वाला, 18 में से 10 को बनाना होता था 2020 तक। 2021 में क्या है, अब शॉर्ट 20 आएंगे, उसमें से 10 को बनाना होगा। मतलब पहले 18 में से 10 को बनाना होता था, अब आपको 20 में से 10 को बनाना होगा। तो ये तो बात हो गई है स्टूडेंट्स 2 मार्क्स वाले सब्जेक्टिव का, यानी शॉर्ट आंसर वाले का। आते हैं लॉन्ग आंसर Question पे। देखिए अगर आप देखेंगे तो पहले से 2020 के लॉन्ग आंसर Question में 6 आता था लॉन्ग आंसर, सबके लिए 5 नंबर का होता था, उसमें से 3 को बनाना होता था। ओके, अभी भी लॉन्ग आंसर 6 ही आएंगे, उसमें से आप लोगों को 3 बनाना होगा। यानी कहने का मतलब कि जो सब्जेक्टिव Question में लॉन्ग आंसर Question होता है उसमें कोई भी चेंजिंग नहीं आया है। ऑब्जेक्टिव में चेंजिंग आया, पहले 42 ऑब्जेक्टिव आता था फिजिक्स Chemistry Biology में, अब आपको 70 ऑब्जेक्टिव कर दिया है, 35 ही बनाना है पहले जैसा। पहले सब्जेक्टिव Question 2 नंबर वाला 18 आता था, उसमें आपको 10 बनाना होता था, 20 आएगा और 10 बनाना होगा। इसके बाद मेरे स्टूडेंट्स पहले आपको सब्जेक्टिव 6 आता था, 3 बनाना होता था 5 नंबर वाले, अभी भी 6 आएगा, 3 ही बनाना पड़ेगा। चलिए तो क्या चेंजिंग आया ये तो पहले पता चल गया। अब इसके फायदा और नुकसान के बारे में बात करते हैं स्टूडेंट्स, ये भी बात करेंगे कि कैसे नुकसान से बचे। देखिए समझिए मेरी बात को, मैं क्या कह रहा हूं। सबसे पहला फायदा किनको है, तो वो बच्चे जो अच्छे से स्टडी नहीं करते हैं, बढ़िया से स्टडी नहीं करते, ध्यान देकर नहीं स्टडी करते हैं, तो उनको तो स्टूडेंट्स फायदा है, Question नंबर बढ़ गया तो ऑब्वियस सी बात उनके यहां कम प्रोबेबिलिटी उनसे बहुत ज्यादा है कि उनसे Question बने।
लेकिन जो बच्चे अच्छे से पढ़े हैं उनको कोई विशेष फायदा नहीं होगा, इसलिए क्योंकि आपके पास 50% चॉइस है। अच्छे से आप पढ़ाई किए हैं तो 35 में ज्यादा से ज्यादा 40 होता, 45 होता, उतना क्वेश्चन करने का कोई औचित्य नहीं बनता। शुरू के अगर बढ़िया से पढ़े हैं ना, आपको 35 ऑब्जेक्टिव बनाना है ना, शुरू के 40 या 42 के अंदर ही ना आपको सारा का सॉल्यूशन मिल जाएगा, अगर अच्छे से पढ़े तो, क्योंकि क्वेश्चन आसान आसान होता है। तो जो अच्छे से पढ़े उनको कोई विशेष फायदा इससे नहीं होने वाला है। जो नहीं बढ़िया से पढ़े और सिर्फ ऑब्जेक्टिव से पास करना चाहते हैं उनको फायदा होगा। देखिए क्यों नहीं फायदा होगा अच्छे से पढ़ने वाले को मैं आपको बताता हूं, उसके बारे में बता रहा हूं, देखिए ध्यान से, या यूं बोले कि उसका हानि क्या है, नुकसान क्या है। देखिए स्टूडेंट्स, सिर्फ क्वेश्चन नंबर बढ़ाने से तो नहीं ना होगा, आपके पास समय कहां से आप लाएंगे पढ़ने के लिए? 100 क्वेश्चन, जैसे मैथ में 100 ऑब्जेक्टिव कर दिया, 50 बनाना 100 कर दिया है, तो आप 100 क्वेश्चन कहां से पढ़ेंगे? सिर्फ ऑब्जेक्टिव तो आपको बनाना नहीं, एक ही घंटा तो आपके पास समय आएगा, एक ही घंटे के अंदर ना आपसे ऑब्जेक्टिव ले लिया जाएगा, आपको कॉपी दिया जाता है, ऑब्जेक्टिव सब दे दिया जाता है सब, और ऑब्जेक्टिव का ओएमआर सीट एक घंटे के बाद ले लिया जाता है। तो एक घंटे में 100 क्वेश्चन कैसे पढ़ पाएंगे? बोलोगे नहीं सर हम पढ़ लेंगे। ए भैया, एक घंटा में 60 मिनट होता है, आपको 100 क्वेश्चन पढ़ना है, आप समझ रहे हैं? एक क्वेश्चन में 30 सेकंड आपको समय मिल रहा है। क्या आप बाहुबली हैं? पढ़िएगा बनाइएगा नहीं, क्वेश्चन पढ़िएगा बनाइएगा नहीं, बनाइएगा बनाइएगा ना क्वेश्चन को, तो बाहुबली आप सोचिए, जोड़िए कि एक क्वेश्चन पे आपको 30 सेकंड का समय लगभग मिल रहा है। समझ में आ रही मेरी बातें? मैं क्या करूं, 60 मिनट में 100 क्वेश्चन, आधा मिनट में एक क्वेश्चन लगभग में, तो आपको मेरी बातें आइडिया लग रही होगी। इसलिए आप इस नुकसान से बचने का सबसे बेस्ट ये उपाय है कि शुरू से बनाना शुरू करें, और जो आपको लगे कि इसका आंसर कंफर्म है, ये हो जाएगा, उसको वहीं पे आंसर क्वेश्चन, क्वेश्चन में या कहीं भी क्लिक करते चले या वहीं पे आप कलर करते चले क्वेश्चन में। समझ में आ रही है? ऐसा नहीं कि चलो भाई सस्पेंशन में हूं तो बाद में, ऐसा नहीं, फिर आपका समय नहीं बचेगा फिर ऑब्जेक्टिव के लिए। देखिए अगर रंगने के लिए भी आपको समय चाहिए, वो भी आपसे नहीं हो पाएगा। तो इसको बचाने के लिए आपको समय को कैसे बढ़िया से उपयोग करें हानि को कम करने के लिए, ये आपको देखना पड़ेगा स्टूडेंट्स, थोड़ा ध्यान लगाना पड़ेगा। ओके चलिए, तो I hope कि आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी पूरी की पूरी। अब बात करते हैं हम लोग कि आपको ये सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलेगा कहां से, कहां से कहां सारा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू ले सकते हैं। देखिए, जब आप प्ले स्टोर से Aiming High App इंस्टॉल करेंगे, उसके मोबाइल के अंदर स्टोर टैब दिखेगा, स्टोर पे क्लिक करेंगे, सारा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस वहां पे डाल दिया गया है। साथ साथ में पूरे मॉडल सेट का सॉल्यूशन Aiming High App पे भी आएगा, Aiming High चैनल पे आएगा, Aiming High Hindi पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा, और साथ साथ में वहां भी जरूर पार्टिसिपेट होइएगा, मतलब Aiming High App पे जाके ऑब्जेक्टिव देख सकते हैं। मिलते हैं आपसे आप अगले क्लास में, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, समझते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।